इस वक्त हम मौझूद है हरियाना के मेहंदरेकट के कनिना के उसी इलाके में जहां सुबह एक बड़ा दर्दनाक स्कूल बद हाथसा हुआ जिसमें 6 बच्चों की दर्दनाक मोत हो गई दरसल इस रास्ते से स्कूल बस जो है वो सुबह आ रही थी और उसके बाद ये जो पीछे आप मोर देख रहे हैं इसी मोर के उपर एक तरह से जो स्कूल बस है उसका नियंतरन जो है वो नहीरार उसके बाद वो बस इस पेर से जाकर के जा टकराई और उसके बाद एक बड़ा हाथसा हुआ जिसमें की बस पलट गई और उस वक्त बस में करीब 40 से जाज़ा जो छात्र हैं वो मुझूद थे और वो सभी इस हाथसे का सिकार हो गए और मौके पर ही जो पांच बच्चे हैं उनकी मौत होगी जबकि इलाज के दोरान एक और छात्र ने दम तोड़ दिया इसके अलवा काफी सारे जो चात्र है वो गाहिल है जिनका अलग-अलग अस्पताल में इलाज चल रहा है करीब 12 चात्र ऐसे हैं जिनका रेवाडी के निशान देख रहे हैं यह खून के निशान है जो चात्र उस बस के अंदर मौजूद थे जब गाहिल हुए इस आथसे के बाद और यह पूरी तरह से जो चीजे बिखरी पड़ी है यह उस बस की निशानी है जो बस इस आथसे का शिकार हुई बताया यह जा रहा है कि जो य सब्सक्राइब करें की कोशिश करते हैं आप बताइए क्या हाथ्षा किस तरह से हुआ था यह सुबह करीब साढ़े आठ मुझे का टाइम ता दनुन्दा की साइड से बस आ रही थी और इस पेड में टकराई जो मुझे जानकारी मिली और वो टकरा के पल्ट गई बस अपनी बसों में बस उठाई पहले फिर वापनी बसों में शिफ्ट करके उनको पूश्पिटल पुछाएगा क्या जो ड्राइवर है उस रापके निश्य में था या फिर लोग बता रहे हैं लोग बता रहे हैं आप यहां थे क्या कुछ देखा आपने बिलकुल आई थे य कैसे टकराई बस यहां पर पलटी मार गी बस के निच्छे चैर पाच और दा स्पोर्ट बच्चे खतम हो गए थी यहां पर आवाज उज लगाने पर ये यूरो के स्टाफ आ गया यह एपड़ गोदाम से बंदे आ गए थे तो वो बस उठाई हमने और फिर बच्ची निका कर रहा है आलांकि उसके इस हादसे के बाद शिक्षा मंत्री खुद जो है कई चात्रों से मिल चुकी है अस्पताल का दोरा भी कर चुकी है लेकिन बड़ी बात यह है कि आज चुट्टी का दिन था बावजूद इसके स्कूल खुली हुई थी तो ऐसे में क्या सिर्फ याक कारवाई की जाएगी क्योंकि चुट्टी के बावजूद भी इस सकूल को खोला गया था धर्यमी शर्मा न्यूज एटीन कानीना मेंदरगड